हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोचिंग मेट्रो की तरफ से न्यू रिक्वायरमेंट निकाली गई है, उसकी चर्चा करेंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, एज लिमिट के बारे में, इन सब बातों की आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो आज का वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ के इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन भी प्राप्त कर सकते हैं और अप्लाई कैसे करना है इसका भी लिंक हमारे टेलीग्राम ग्रुप में दिया गया है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोचिंग मेट्रो की तरफ से वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। अब हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे चलते हैं और देखते हैं कौन कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। तो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं कोचिंग मेट्रो रेल लिमिटेड की तरफ से वैकेंसीज आउट की गई है। आप डेट भी देख सकते हैं, सत्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को नोटिफिकेशन आउट किया गया है। ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपकी वैकेंसीज होने वाली है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ केरल इन दोनों के मेट्रो का प्रोजेक्ट है उसके अनुसार की जाएगी। कोचिंग में जो मेट्रो प्रोजेक्ट बन रहा है वो वाटर में बनेगा, क्योंकि कोचिंग में जो मेट्रो चलेगी वो वाटर के अंदर चलेगी, इसलिए जो वैकेंसीज आउट की गई है वो कोचिंग वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट के तहत की गई है। इसमें हम बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। तो सबसे पहले हमारी टर्मिनल कंट्रोलर, बोट मास्टर और बोट ऑपरेटर, इन सभी के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। हम विस्तार से पोस्ट वाइज डिटेल में चर्चा करेंगे इनके क्वालिफिकेशन के बारे में। सबसे पहले हम नेम ऑफ पोस्ट की चर्चा करते हैं तो वो हमारी टर्मिनल कंट्रोलर की। इसकी पोस्ट की बात करें तो 20 पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास में diploma, BTech any technical field में होना चाहिए और एक्सपीरियंस भी मांगा गया। यदि आपके पास तीन ईयर का एक्सपीरियंस है शिपयार्ड का तो आप फॉर्म भर सकते हैं। जॉब की डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं किस प्रकार की आपकी जॉब होगी। पे स्केल की बात करें तो आपकी पैंतीस हज़ार पे स्केल होने वाली है पर मंथ। एज लिमिट की बात करें तो इसमें एज की गणना है वो एक नवंबर 2021 के अनुसार की जाएगी। 18 से 45 ईयर के candidate अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो S C, S T, O B C इन सब के लिए जो बाकी वैकेंसी में होता है उसी प्रकार होने वाला है। इस पोस्ट के लिए सिलेक्शन की बात करें तो रिटन एग्जाम होने वाला है, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा और उसके बाद में इंटरव्यू होने वाला है। आगे हम इसमें बात करें बोट मास्टर की पोस्ट के लिए। इसके लिए टोटल पंद्रह वैकेंसीज आउट की गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें सेकंड क्लास मास्टर Degree होनी चाहिए आपके पास में, या आपके पास टेंथ करने के बाद ITI सर्टिफिकेट है तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Diploma है तो भी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक्सपीरियंस की बहुत ज़्यादा डिमांड की गई है। एक्सपीरियंस की बात करें तो पाँच साल का आपके पास बोट मास्टरशिप में एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। जॉब की डिस्क्रिप्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं क्या किस प्रकार की आपकी जॉब होने वाली है। पे स्केल की बात करें तो इसमें बोट मास्टर में आपके चालीस हज़ार पर मंथ सैलरी होने वाली है। आगे हम इसमें बात करते हैं एज लिमिट की, तो इसमें भी 18 से 45 साल के candidate अप्लाई कर सकते हैं। इसके सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें रिटन टेस्ट होने वाला है, प्रैक्टिकल टेस्ट, इंटरव्यू, ये सब होने वाला है। आगे हम इसमें बात करते हैं बोट ऑपरेटर पोस्ट के लिए। इसके लिए भी पंद्रह वैकेंसीज आउट की गई है। इसकी क्वालिफिकेशन की हम चर्चा करें तो आपके पास में सेकंड क्लास इंजन ड्राइवर का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या टेंथ के बाद ट्वेल्थ किया है या ITI किए साथ में तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक्सपीरियंस की बात करें तो आपके दो साल का आपके पास में बोट इंजीनियर या ऑपरेटर इन सी का एक्सपीरियंस मांगा गया है, या आप एक सर्विसमैन है या बीएसएफ में आप में इस प्रकार की पोस्ट के लिए सेवाएं दिए तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन की चर्चा करें तो आप देख सकते हैं आपकी किस प्रकार की जॉब होने वाली है। मेडिकल स्टैंडर्ड भी दे रखा है। पे स्केल की इसमें बात करें तो आपके पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलने वाले हैं। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से पैंतालीस साल के candidate इसको अप्लाई कर सकते हैं। रिटन एग्जाम होगा, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा और उसके आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होगा। ये जॉब है आपको कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होने वाली है, लेकिन ज़रूर अप्लाई कीजिए, वहाँ के रहने वाले हैं या आसपास के हैं तो इसमें ज़रूर अप्लाई करें। आगे हम इसमें बात करें जनरल एंट्री हाउ अप्लाई किस प्रकार करना है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट है एप्लीकेशन की वो है एक बारह दो हज़ार इक्कीस होने वाली है। अप्लाई का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर भी आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।